हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है इस यूट्यूब चैनल पे। आज हम लोग स्क्वायर पढ़ रहे हैं वर्ग के बारे में, ठीक है। और इसमें आज अपन पढ़ेंगे कि जैसे आपका 10 के पास कोई संख्या दी हो, ठीक है, जैसे बेस अपन लेंगे 10 होगा या आपका जो होगा 100 या हजार, यानी एक और उसके आगे क्या लगा दे जीरो, जैसे दस हजार है, एक लाख है। तो इस प्रकार की यदि संख्याओं के पास ये जो अपना आधार होगा, बेस होगा, इनके जो आसपास की जो संख्याएँ होंगी उनका वर्ग अपन कैसे निकालते हैं डायरेक्ट, वो आज अपन इस क्लास में सीखेंगे। और किसी भी नंबर का स्क्वायर कैसे करते हैं वो अपन दूसरी क्लास में देखेंगे, चाहे अपने को कैसा भी नंबर दे दे, कितने में डिजिट का हो। देखिए यहाँ पे आधार यही होता है हमेशा कि एक और उसके आगे क्या होना चाहिए, जीरो। जैसे दस, सौ, एक हजार, दस हजार, एक लाख, दस लाख, ऐसे इनके आसपास जो संख्या है इनसे बड़ी या इनसे छोटी, उनका वर्ग अपन कैसे डायरेक्ट निकाल सकते हैं, ठीक है, वो अपन इसमें देखेंगे। और इनके आसपास की संख्याओं का गुणा कैसे करते हैं वो भी एक अलग क्लास में देखेंगे। तो देखिए जैसे यहाँ पे आधार अपन बेस अपन 10 लेते हैं एक बार, और 10 के आसपास की संख्याओं की बात करते हैं। बेस अपन यहाँ पे क्या ले रहे हैं, 10। जैसे मान लीजिए अपने पास संख्या एक है 13 और इसका अपने को वर्ग करना है, तो सबसे पहले आपको इन में ये देखना है इन संख्याओं में कि जो आपका आधार, ये जो आपका आधार है, बेस जो है, इससे ये संख्या कितनी बड़ी या कितनी छोटी है। तो जितनी ये संख्या बड़ी होगी, ठीक है, जितनी संख्या आपकी क्या है बड़ी या संख्या क्या है छोटी, तो जितनी बड़ी या छोटी है उसका आपको वर्ग करना है, ठीक है। तो ये देखिए यहाँ पे अपन बेस 10 के आसपास की संख्याओं की बात कर रहे हैं, तो 10 से ये जो 13 है ये कितना बड़ा है, तो ये 3 बड़ा है, तो 3 का आप वर्ग कर दोगे तो 3 का वर्ग आपका कितना आ जाएगा, 9 आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए जो संख्या आपकी 10 से बड़ी या छोटी है, या बेस जब 100 लेंगे तो 100 से बड़ी या छोटी होगी, तो यहाँ पे आपको ये देखना है कि 10 में कितने जीरो है, एक जीरो है, तो यहाँ पे आपको एक ही डिजिट लेना है, ठीक है। 2 आ जाएंगे तो क्या करेंगे, एक इधर आगे कैरी चला जाएगा। तो 10 से कितनी बड़ी थी, 3, तो 3 का अपन ने वर्ग किया, वो कितना आ गया अपना, 9 आ गया, ठीक है। ये पहली स्टेप होगी अपनी। सेकंड स्टेप में क्या है, जितना ज्यादा वो इस नंबर में प्लस कर दीजिए, जैसे 3 ज्यादा है तो इसमें 3 प्लस कर देंगे तो 13 प्लस 3 आपका कितना हो जाएगा, 16, ठीक है। तो इसका जो अपना स्क्वायर है वो कितना आ गया, 169। तो पहली स्टेप में देखिए क्या किया, 10 से जो बड़ी थी, 10 से बड़ी क्या थी, 3, ठीक है, तो इसका वर्ग किया वो अपना आ गया 9। सेकंड स्टेप में क्या हुआ कि जितना आपका ज्यादा है वो उस नंबर में आप जोड़ दीजिए, या जितना आपका कम होगा वो उस नंबर में से आप क्या कर देंगे, घटा देंगे। तो ये अपना आ गया कितना, 169। आया समझ में? जैसे देखिए 14 का अपने को स्क्वायर निकालना है, तो ये जो 10 से कितना ज्यादा है, तो 10 से कितना ज्यादा है, 4, तो 4 का अपन वर्ग करेंगे तो 4 का वर्ग 16 होता है, जबकि यहाँ पे जो अपना आधार 10 ले रहे हैं उसमें एक ही आपका जीरो है, तो आपको यहाँ पे इकाई के स्थान पे एक ही डिजिट लेना है। तो 4 का वर्ग करेंगे तो 4 का वर्ग अपना होगा 16, तो 16 का आपका 6 रहेगा, एक जो होगा आपका ये एक इधर आपका कैरी आ जाएगा, हासिल का आ जाएगा, ठीक है।
अब ये जो चौदह जो आपका है वो दस से कितना बड़ा है? चार। तो इसी संख्या में चौदह में चार जोड़ेंगे अट्ठारह, ठीक है? और ये एक इधर आपका कैरी आ जाएगा तो अट्ठारह और एक कितना हो जाएगा? उन्नीस। तो ये आपका वर्ग आ जाएगा इसका फोर्टीन का वन नाइनटी सिक्स। जैसे अपने पास आठ है और आठ का आपको वर्ग निकालना है तो ये देखिए इस बार कम है तो दस से कितना कम है? तो दस से कम है दो। तो दो का वर्ग कर देंगे कितना हो जाएगा? चार। यहाँ पे एक ही डिजिट लेना था, एक ही आपका आया है। अब जितना कम है वो उस संख्या में से घटा देंगे तो आठ में से देखिए कितना कम था ये, दो कम था तो दो अपन ने क्या कर दिया माइनस, तो कितना आ जाएगा छह। तो आठ का वर्ग जो अपना है वो कितना आ जाएगा सिक्सटी फोर आ जाएगा। तो इस टाइप से आप कर सकते हो, यदि दस के आसपास दस से बड़ी या दस से छोटी यदि संख्या दे रखी है तो उसका वर्ग आप डायरेक्ट निकाल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। जैसे अपने को बारह का वर्ग करना है, देखिए दस से कितना बड़ा है दो, तो दो का वर्ग तो हो जाएगा चार, फिर दो बड़ा है तो दो इस नंबर में प्लस कर देंगे, बारह और दो कितना हो जाएगा चौदह, तो बारह का जो स्क्वायर है वो अपना कितना आ गया वन फोर्टी फोर आ गया, कोई दिक्कत नहीं इसमें। सेम ऐसा ही अपन करते हैं, सौ के आसपास हो या हजार के आसपास हो, यानी एक के आगे जीरो आपका रहेगा वो आपका बेस रहेगा और उसके आसपास उससे बड़ी या छोटी होगी उसका वर्ग अपन डायरेक्ट निकाल सकते हैं, ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पे देखिए यहाँ पे बेस अपन दस ले रहे हैं, कितना बेस ले रहे हैं दस, तो ये जो आपका बारह है ना वो दस से कितना ज्यादा है दो, तो उस दो का तो यहाँ पे आपने क्या कर दिया स्क्वायर कर दिया, तो इसको अपन क्या लिख सकते हैं दस प्लस दो लिखेंगे बारह को। अब जितना ज्यादा था ना वो आपको इस नंबर में ऐड करना होता है, ठीक है, दस दो बारह और प्लस दो यानी कितना जाता है आपका फोर्टीन आ जाता है। तो इस टाइप से अपन इनका वर्ग निकाल सकते हैं। अब अपन देखते हैं यदि आपका सौ के आसपास कोई नंबर दे रखा हो और उसका आपको वर्ग निकालना हो तो अपन कैसे उसका वर्ग निकालेंगे, ठीक है। सौ के आसपास यदि अपन संख्या लें, जैसे मान लीजिए अपने पास है एक सौ दो और इसका अपने को स्क्वायर निकालना है, वर्ग निकालना है, तो देखिए ये सौ से कितनी ज्यादा है दो, यहाँ पे क्या होगा आपका जो आधार होगा बेस जो होगा वो अपना होगा सौ, हंड्रेड, ठीक है। तो सौ से कितनी ज्यादा है दो, तो दो का अपन वर्ग कर देंगे, ये कितना आ गया चार। अब देखिए सौ में यहाँ पे देखिए कितने जीरो है, दो जीरो है, तो यहाँ पे इकाई के स्थान पे यानी यूनिट जो होगा वो अपना कितना होगा दो डिजिट होंगे, तो चार के पहले अपन एक क्या लगा देंगे जीरो, ठीक है। अब आपको क्या बताया जितना ज्यादा वो इस नंबर में प्लस कर दीजिए, तो ये सौ से कितना ज्यादा दो, तो दो एक सौ दो में जोड़ देंगे तो कितना आ जाएगा एक सौ चार, तो इसका वर्ग जो अपना है वो आ जाएगा one zero four zero four, ठीक है ना। इसको क्या लिख सकते हैं अपन एक सौ दो जो अपना है ये वर्ग करना है तो ये क्या है एक सौ दो वर्ग करना है, देन इसी संख्या से इसको क्या करना है मल्टीप्लाई करना है, तो ये सौ से कितना ज्यादा है दो, ये भी सौ से कितना ज्यादा है दो, तो दो को दो से गुणा करते हैं पहले, वो आ जाएगा चार, दो डिजिट लेंगे तो क्या आएगा जीरो। अब देखिए दो प्लस दो कितना हो गया चार, ये आप इस बेस में जोड़ दीजिए तो ये आपका कितना हो जाएगा एक सौ चार। तो आप डायरेक्ट यू याद रखिए जितना ज्यादा उस नंबर में प्लस करना है, कम है तो उस नंबर में क्या करना है माइनस करना है। जैसे देखिए अपन दूसरा एक एग्जाम्पल देखते हैं, जैसे मान लीजिए अपने पास है 108 और इसका अपने को वर्ग करना है तो ये सौ से कितना ज़्यादा है? आठ तो आठ का वर्ग क्या हो जाएगा? चौसठ। दो ही डिजिट है यहाँ पे अपने पास और दो यहाँ पे ज़ीरो है, यानी दो डिजिट लेने। जब बेस आपका सौ होगा तो आपको दो लेनी है, हज़ार होगा तो तीन ज़ीरो होती है तो आपको तीन डिजिट लेनी है। ज़्यादा है तो इधर हासिल क्या आ जाएगी, कम है तो उसके पहले क्या लगा देंगे? ज़ीरो। अब देखिए सौ से कितना ज़्यादा है? आठ, तो आठ इसी नंबर में ऐड कर देंगे, एक सौ आठ और एक आठ कितना हो जाएगा आपका? एक सौ सोलह, ये इसका स्क्वायर आ जाएगा। ठीक है, जैसे मान लीजिए अपने पास है एक सौ बारह और इसका वर्ग अपने को निकालना है, तो आपको बताइए सौ से कितना ज्यादा है? बारह, तो बारह का वर्ग करेंगे एक सौ चौवालीस, लेकिन यहाँ पे अपन कितने डिजिट लेंगे? यहाँ पे डिजिट लेंगे अपन दो ही, क्योंकि सौ में कितने जीरो है? दो, तो यहाँ पे आपको दो रखने हैं यूनिट के स्थान पे। ठीक है, अब देखिए जितना ज्यादा था वो उसी नंबर में प्लस कर देंगे, तो 112 प्लस आपका 12 कितना हो जाएगा? 124, और एक ये कितना हो जाएगा? 125, यानी 124 हो गया जोड़ने पे, और एक ही आपका इधर कैरी आ जाएगा, इसमें जुड़ जाएगा, तो ये हो जाएगा one two five four four, तो ये आपका 112 का स्क्वायर आ जाएगा। ठीक है, जैसे देखिए अपने पास एक नंबर है वन टू फोर, एक सौ चौबीस है। ठीक है, इसका आपको स्क्वायर करना है, तो देखिए 24 का यदि अपना वर्ग करें तो 24 का वर्ग आपको याद होगा ये कितना होता है? पाँच सौ छिहत्तर, दो ही डिजिट लेंगे तो कितने लेंगे? छिहत्तर, पांच आपका कैरी रहेगा। अब देखिए कितना ज्यादा है 24, तो 24 एक चौबीस में ऐड करोगे तो 24 का डबल 48 यानी 148 हो जाएगा। वही नंबर उसी नंबर में ऐड कर रहे हैं तो डबल ही तो होगा। जैसे यहाँ पे आठ में आठ जोड़ रहे हो तो आठ का डबल कितना हो गया? सोलह, यही तो होगा। तो 24 का डबल 48 तो 148। अब ये पांच इधर आ जाएगा इसमें कैरी, ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा वन, एक सौ अड़तालीस पांच एक सौ तिरपन, one five three seven six, तो ये इसका अपने पास क्या आ गया? स्क्वायर आ गया। ठीक है, तो ऐसे आप सौ के आसपास यदि संख्या है तो उसका वर्ग आप डायरेक्ट निकाल सकते हो। जैसे मान लीजिए अपने पास है वन वन नाइन, इसका अपने को स्क्वायर करना है, तो देखिए सौ से कितना ज्यादा है? उन्नीस, उन्नीस का यदि वर्ग करें तो वो अपने पास होता है थ्री सिक्स वन। ठीक है, तो आपका कैरी कितना रहेगा? तीन, उन्नीस इसमें जोड़ दोगे तो उन्नीस का डबल अड़तीस, तो ये हो जाएगा एक सौ अड़तीस, तीन ये इधर आ जाएगा तो ये कितना हो जाएगा? एक सौ इकतालीस, तो one four one six one इसका क्या आ जाएगा अपने पास? स्क्वायर आ जाएगा। तो ये तो था आपका यदि संख्या जो है वो सौ से क्या हो? बड़ी। यदि सौ से छोटी हो उसका वर्ग निकालना हो, देखिए जैसे अपने पास है 98 और इसका अपने को वर्ग निकालना है तो 100 से कितना कम है? देखिए 100 के आसपास है तो अपना जो बेस है वो यहाँ पे क्या रहेगा? 100 रहेगा। तो 100 से कितना कम है? दो कम है, तो दो का वर्ग क्या आपका क्या हो जाएगा? चार, लेकिन यहाँ पे दो जीरो है इसलिए यहाँ पे दो डिजिट आएंगे, तो एक इसके पहले अपने पास क्या आ जाएगा? जीरो आ जाएगा। अब कम है तो आपको बताया था बेस में से आप क्या कर दोगे, जितना कम है उतना आप बेस में से क्या कर दोगे? माइनस। तो कितना कम है सौ से? दो, तो ये बेस में से अपन दो क्या करेंगे? माइनस करेंगे। तो बेस अपना यहाँ पे क्या था?
सॉरी उस नंबर में से आप क्या करोगे, माइनस। तो ये कितना हो जाएगा, 98 माइनस टू आपका कितना आ जाएगा, 96। यदि बेस में से करना है तो इसका वर्ग करना है तो इसको अपन क्या लिखेंगे, 98 इंटू नाइन्टी एट, ठीक है। अब ये दो कम है, ये भी दो कम है, तो इसका अपन वर्ग करेंगे दो का, तो ये तो हो जाएगा चार, एक डिजिट लगा देंगे यहाँ पे। अब देखिए माइनस दो और माइनस दो कितना हो गया, माइनस चार, तो इस बेस में सीधे अपन माइनस करेंगे तो आपने को माइनस करना पड़ेगा माइनस का चार, तो ये कितना आ जाएगा नाइन्टी सिक्स, ठीक है। या डायरेक्ट याद रखेंगे जितना कम है उतना उस नंबर में से अपन क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे। और एग्जाम्पल देखते हैं, जैसे मान लीजिए अपने पास है 94 और इसका अपने को वर्ग निकालना है, तो देखिए 100 से कितना कम है, 6, तो 6 का वर्ग करेंगे 36, दो ही डिजिट लेने, दो डिजिट आ गए। अब कितना कम है, तो वो 6 कम है, तो 6 जो है वो इस नंबर में से अपन माइनस कर देंगे तो अपना कितना आ जाएगा, 88 आ जाएगा, ठीक है। जितना कम है वो उस नंबर में से आपको क्या करना है, माइनस करना है, और जितना कम है उसका पहले वर्ग करेंगे फिर उस संख्या में से क्या कर देंगे, माइनस। ये दो ही स्टेप है। जैसे मान लीजिए अपने पास है 88, इसका अपने को वर्ग निकालना है, तो देखिए ये 100 से कितना कम है, तो ये 100 से कम है 12, तो पहले इस 12 का वर्ग करेंगे एक सौ चौवालीस, लेकिन अपन को कितने डिजिट लेने हैं यहाँ पे, दो। बेस में देखिए दो जीरो है तो दो ही डिजिट लेंगे, तो एक यहाँ पे आपका कैरी रहेगा, ठीक है। अब 12 कम है तो इस नंबर में से अपन क्या करेंगे, 12 माइनस कर देंगे। इसमें यदि अपन 12 माइनस करेंगे तो अपने पास कितना आ जाएगा, 76, और एक ये इधर प्लस हो जाएगा, ये तो असल का ना कैरी का पॉजिटिव, तो ये इधर क्या होगा, ऐड हो जाएगा। तो 88 का जो स्क्वायर है वो अपने पास आ जाएगा 7744, ठीक है। तो ऐसे अपना वर्ग निकाल सकते हैं यदि आपके पास 100 के आसपास संख्या हो, 100 से यदि बड़ी हो, 100 से यदि छोटी हो, ठीक है। ज्यादा दूर होगी तो भी आप कर सकते हो, लेकिन इजी आपका तभी रहेगा जब इन बेस के यदि थोड़ा आसपास वो संख्या रहेगी। और बाकी जो अपन अलग क्लास में पढ़ेंगे, यदि कैसा भी आपको नंबर दे दे उसका आपको वर्ग कैसा निकालना है वो भी अपन सीखेंगे। देखिए जैसे मान लीजिए आपके पास है एक नंबर है 86 है, इसका आपको स्क्वायर करना है, तो देखिए 100 से कितना कम है, तो 100 से कितना कम है 14, तो पहले इस 14 का स्क्वायर करेंगे 196 होता है, तो अपन छियानवे लेंगे, एक जो है वो आपका हासिल का रहेगा। अब 14 यदि कम है ना 100 में से, वो इसी नंबर में से आप माइनस कर दोगे, ठीक है। इस नंबर में से यदि अपन माइनस कर देंगे तो ये अपने पास कितना आ जाएगा 72। अब ये 1 इधर आपका प्लस हो जाएगा, तो इसका जो स्क्वायर है वो आ जाएगा आपका 7396, ठीक है। तो ये था 100 के आसपास यदि आपको संख्या दे रखी है बड़ी या छोटी तो आप वर्ग कैसे डायरेक्ट निकाल सकते हो। अब अपन देखते हैं कि यदि हजार के आसपास यदि संख्या हो तो यहाँ पे अपना बेस क्या होगा 1000।
ठीक है, अब देखिए एक हज़ार में कितनी ज़ीरो है? तीन। तो अब की बार जो अपन यहाँ पे यूनिट की जगह डिजिट ले रहे हैं वो कितने लेंगे? तीन लेंगे। जैसे अपने को स्क्वायर करना है वन ज़ीरो ज़ीरो नाइन का, इसका यदि अपने को वर्ग करना है तो देखिए हज़ार से कितना ज़्यादा है? नौ। तो इस नौ का पहले वर्ग करेंगे तो नौ का वर्ग अपना कितना आ जाएगा? Eighty one. लेकिन यहाँ पे देखिए कितने ज़ीरो हैं? तीन। तो हज़ार में यदि तीन ज़ीरो हैं तो यहाँ पे आपको डिजिट भी कितने लेने हैं? तीन। तो दो ही डिजिट है तो इसके पहले अपन एक क्या लगा देंगे? ज़ीरो लगा देंगे। अब जितना ज़्यादा है वो उस नंबर में आपको क्या करना है? ऐड। तो एक हज़ार नौ में आप नौ प्लस कर दोगे तो ये कितना आ जाएगा? एक हज़ार अट्ठारह। तो इसका जो वर्ग है एक हज़ार नौ का वो आ जाएगा one zero one eight zero eight one. है समझ में? जैसे एक हज़ार तेरह का अपने को वर्ग करना है तो देखिए हज़ार से कितना ज़्यादा है? तेरह ज़्यादा है। तो तेरह का वर्ग कितना होता है? एक सौ उनहत्तर। तो तीन यहाँ पे डिजिट है, ज़ीरो है, तो अंक भी कितने लेंगे अपन? तीन। तो तेरह का वर्ग करने पे तीन ही आ रहे हैं, तो ये आ जाएँगे वन सिक्स नाइन, तीन आ गए। अब देखिए जितना ज़्यादा है वो उस नंबर में आप ऐड करोगे तो एक हज़ार तेरह में तेरह ऐड कर दोगे, यानी तेरह का डबल छब्बीस, तो ये आपका आ जाएगा एक हज़ार छब्बीस। ठीक है, तो एक हज़ार तेरह का यदि अपन वर्ग करते हैं तो अपना आंसर आता है one zero two six one six nine. ठीक है, तो ये है आपका, यदि एक हज़ार के आसपास यदि कोई संख्या है उसका आपको डायरेक्ट स्क्वायर निकालना है तो आप कैसे निकाल सकते हो। जैसे मान लीजिए अपने को नंबर दे रखा है एक हज़ार के आसपास की बात करें तो अपने पास एक नंबर है एक हज़ार अट्ठारह और इसका अपने को स्क्वायर निकालना है। तो देखिए हज़ार से कितना ज़्यादा है, एक ये अठारह ज़्यादा है, तो पहले इस अपन अठारह का क्या करेंगे, वर्ग करेंगे, तो इसका वर्ग कितना होता है तीन सौ चौबीस। ठीक है, तो ये तीन डिजिट यहाँ पे देखिए हज़ार में कितने डिजिट होते हैं, बेस में ज़ीरो कितने होते हैं तीन, तो तीन ही डिजिट लेने थे तीन ही अंक, तो ये आ गया तीन सौ चौबीस। कम होती तो अपन पहले क्या लगाते इसकी तरह ज़ीरो, और ज्यादा होगा तो इधर क्या आ जाएगा आपका हसल का आ जाएगा, तो ये आ गया तीन सौ चौबीस। जितना ज्यादा उसी नंबर में आप क्या कर दोगे, ऐड कर दोगे, तो एक हज़ार अठारह में अठारह ऐड कर दोगे तो ये आपका कितना आ जाएगा एक हज़ार छत्तीस आ जाएगा। ठीक है, अब देखिए यदि कम हो, ये जो बेस है इसके आसपास की बात कर रहे हैं, जैसे आपका है नाइन नाइन सेवन, इसका आपको स्क्वायर निकालना है। देखिए एक हज़ार से कितना कम है, तो ये कम है अपना तीन, तो जितना कम है उसका अपन क्या करते हैं, वर्ग करते हैं, तो तीन का वर्ग अपना होता है नौ। अपने को डिजिट कितने लेने हैं तीन, जबकि यहाँ पे कितना है एक, तो कितने ज़ीरो लगेंगे पहले, तो दो ज़ीरो लगेंगे। अब जितना कम है वो उस नंबर में से आप क्या कर दोगे, माइनस कर दोगे, तो नौ नौ सौ सत्तानवे में से तीन माइनस कर दोगे तो आपका आ जाएगा नौ सौ चौरानवे। तो ये इसका क्या आ जाएगा अपना स्क्वायर आ जाएगा। ठीक है, जैसे आपको 995 का वर्ग निकालना है तो कितना कम है? पाँच। तो पाँच का वर्ग करेंगे कितना आ जाएगा? पच्चीस। कितने डिजिट लेने हैं यहाँ पे? तीन। दो ही है तो एक अपन क्या लगा देंगे? ज़ीरो लगा देंगे। अब जितना कम है वो उस नंबर में से क्या कर दोगे? माइनस। तो नौ सौ पचानवे में से पाँच माइनस करोगे तो ये आपका आ जाएगा नाइन नाइन ज़ीरो। है समझ में? तो इस टाइप से अपन इनका स्क्वायर निकाल सकते हैं। जैसे मान लीजिए हज़ार के अब दस हज़ार के आसपास हो, बेस यदि अपन दस हज़ार की बात करें, ठीक है, तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे कितने ज़ीरो हैं? चार। तो आप जो डिजिट लोगे वो भी कितने लोगे? चार लोगे। देखिए जैसे मान लीजिए अपने को स्क्वायर करना है, अपने पास एक नंबर है दस हजार बारह और इसका अपने को वर्ग करना है। तो देखिए दस हजार से कितना ज्यादा है? बारह। तो पहले बारह का वर्ग करेंगे तो बारह का वर्ग कितना होता है? वो होता है एक सौ चौवालीस। यहाँ पे देखिए कितने डिजिट थे, सॉरी कितने ज़ीरो थे? चार। तो अपन अंक भी कितने लेंगे? चार लेंगे। जबकि यहाँ पे अपने पास कितने आए? तीन। तो एक इसके पहले क्या लगा देंगे? ज़ीरो लगा देंगे। अब जितना ज्यादा वो उसी नंबर में आपको क्या करना होता है? ऐड करना होता है। तो बारह में देखिए बारह का डबल हो जाएगा, वही नंबर आप ऐड कर रहे हो तो चौबीस और ये सौ इधर है, तो ये आपका कितना आ जाएगा? One zero zero two four. तो ये इसका क्या आ जाएगा? आपका स्क्वायर आ जाएगा। ठीक है, जैसे मान लीजिए आपको वर्ग करना है दस हजार सोलह का, तो यहाँ पे बेस अपना क्या होगा? दस हजार होगा। कितने ज़ीरो है? चार। तो अंक भी कितने लेंगे? चार। तो देखिए दस हजार से कितना ज्यादा है आपका? सोलह ज्यादा है। तो सोलह का वर्ग करेंगे तो सोलह का वर्ग आपका कितना होता है? दो सौ छप्पन। तीन ही डिजिट है, जबकि यहाँ पे कितने लेने हैं? चार। तो एक इसके पहले क्या लगा देंगे? ज़ीरो लगा देंगे। अब जितना ज्यादा है वो उस नंबर में क्या करते हैं अपन? ऐड। तो सोलह का डबल बत्तीस, सौ इधर है, तो ये आ जाएगा आपका इसका answer one zero zero three two zero two five six. तो ऐसे यदि अपन जो बेस अपना होगा दस होगा, सौ होगा, हजार होगा या दस हजार होगा या एक लाख होगा, यानी एक के आगे जितने भी ज़ीरो हो, ऐसा यदि आपके बे, आपका जो बेस है इसके आसपास यदि कोई नंबर है तो उसका आप डायरेक्ट के स्क्वायर निकाल सकते हो। यदि अपन इससे कम की बात करें कि दस हजार से यदि कम कोई संख्या हो, जैसे मान लीजिए अपने पास एक संख्या है नौ हजार नौ सौ अट्ठानवे, ठीक है, इसका वर्ग करना है। देखिए दस हजार से कितना कम है? दो कम है, ठीक है। तो इस दो का पहले अपन क्या करेंगे? वर्ग करेंगे। तो दो का वर्ग आपका कितना होता है? चार। अब देखिए बेस यहाँ पे आपका दस हजार है, तो कितने ज़ीरो हैं? चार। तो डिजिट भी कितने लेने हैं? चार। तो यहाँ पे एक ही है, तो तीन अपन क्या लगा देंगे? इसके पहले ज़ीरो लगा देंगे। अब जितना कम है वो उस नंबर में से क्या कर दोगे? माइनस कर दोगे। तो नौ हजार नौ सौ अठानवे में से दो घटा दोगे तो ये कितना आ जाएगा? नौ हजार नौ सौ तो ये इसका अपने पास क्या आ जाएगा, स्क्वायर आ जाएगा। तो ये था आज की क्लास में अपना, यदि इस तरह का कोई बेस आपको दे रखा है दस, सौ, एक हजार, दस हजार, लाख, उनके आसपास यदि आपको संख्याओं का वर्ग निकालना हो तो आप डायरेक्ट इजीली उनका क्या कर सकते हो, स्क्वायर कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं इसमें, ठीक है। पचास के आसपास है तो वहां पे अपन बेस क्या लेते हैं, पच्चीस लेते हैं। पच्चीस से जितना ज्यादा है वो सॉरी पचास से जितना ज्यादा है उसका वर्ग कर देंगे और जितना ज्यादा है वो पच्चीस में क्या कर देते हैं, प्लस कर देते हैं, ठीक है। नेक्स्ट में अपन पढ़ेंगे यदि अपने पास कोई भी संख्या हो दो अंकों की, तीन अंकों की, उसका अपन डायरेक्ट वर्ग कैसे कर सकते हैं। Okay, thank you everyone.